इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तबाएं क्या पंजाब कॉंग्रिस में अभी घमासान बाकी है कल सिद्धू को पंजाब कॉंग्रिस का अध्यक्ष बनाये जाने के बाद आज कैप्टन अमरिंदर सिंग अक्शन में है अब से थोड़ी देर में कैप्टन अमरिंदर सिंग ने अपने खास नेताओं के एक बैटिक बुलाई है जिसमें कोई बड़ा फैसला वो कर सकते हैं आपको बता दे पार्टी आला कमान नहीं सिद्धू को पंजाब कॉंग्रिस के कमान सौपी है और साथी चार कारेकारे अध्यक्शो को इभी नियुक्ती की गई है इस पैसली के बाद सिद्धू को समर्थकों में एक जशन का महल तो देखा जा रहा है कल नई जमेदारी मिलने के बाद सिद्धू ने भी गुरुद्वारे में जाकर मत्था टेका लेकिन अब नजर कैपटन अमरिंदर पटी की हुई है वो क्या कदम उठा दे ये तस्वीर आप उस वक्त की देख रहे हैं जब नवजोद सिद्धू को नई जमेदारी मिलने के बाद वो गुरुद्वारे पहुँचे उन्होंने वहां मत्था टेका और जो सुलह का फॉर्मिला निकाला गया वो भी हमने आपके सामने रखा लेकिन क्या कैपटन अमरिंदर ने इसे दिल से सुवीकार कर लिया है ये जो लगातार वो मीटिंग कर रही है उसके पीछे उनके मंशा क्या है ये भी धीरे-धीरे साफ हो जाएगी